आजकर सोशल मीडिया पर धीरेंद कृष्ण शास्त्री चर्चा का विशय बने हुए हैं। कुछ हाल के मीडिया वाले अपनी रोटी सेकने में लगे हुए हैं। मैं भी एक बहन के नाते धीरेंद कृष्ण शास्त्री की सिद्धियों का विशलेशन करना चाहती हूँ। सनातन ग्यान का मतलब सिध्ध होता है। हमारे संतों में कई सारी सिद्धिया है, जो परंपरागत चलती चलिया रही है, कई बार हमारे ग्रंथों में खोजने से भी नहीं मिलते हैं। दिरेंद क्रिश्न शास्त्री जी को ये ग्यान है, कि किसी का नाम बता देना, उसके बारे में सारा ग्यान दे देना, ये सब सिध्धियों के अंदरगत आता है, हमारे धरम रंथों में धरम शास्त्रों में मंत्र महारानाव में इसका वर्णन आता है, ये सिध्धिया भी कई प्रकार की होती है, जैसे कर्ण पिचासिनी की सिध्धी, इसको सिध्ध करने के बाद कौन आ रहा है, कहां से आ रहा है, क्या नाम है, साधक को ये सब पहले ही मालुम पर जाता है, पिचासिनी इस सब साधक के कान में पहले से ही बता देती है, इसी तरह होता है, बार्ताली ये के बिना मुश्किल होता है क्योंकि हनुमान चालीसा तो सभी जानते हैं उसकी महिमा का आभास भी हमें होने लगता है लेकिन हनुमत तंत्र के बारे में कम लोग ही जानते हैं हनुमत तंत्र में हनुमान जी के गण होते हैं वे भी इसी तरह की सिद्धियों में आते हैं ऐसा ही भैरोत अंत्र में भी है, जैसे एक ब्यापारी बहुत मेहनत करके धन कमा लेता है, इसी प्रकार संतों में भी सिद्धी परिश्रमन है, सही गुरु का मिलना, सही मंत्र का मिलना, सही साधन होना तभी सिद्धी प्राप्त की जा सकती है, सिद्धिया प्राप्त होने के बाद श दोस्तों इस बहेन के तर्क से आप कितना संतुस्थ हैं कमिन्ट में जरूर बताएं जय हो भागिश्वर महराज की जय हो जय हो सन्यासी बाबा की जय हो